तो मैं आज अपने किचन में लगी थी masala soya chaap बनाने तो मैंने सोचा मैं इसकी रेसिपी आपके साथ भी शेयर करती हूँ। तो नमस्कार गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो यहाँ पे दो स्टिक मैंने soya chaap ले लिए हैं। ये फ्रोज़न soya chaap मैंने ली थी, जो आधा घंटा पहले मैंने फ्रिज से निकाल के रख दी थी। उसकी स्टिक्स को मैंने निकाल लिया है, then उसे छोटे छोटे पीसीज में मुझे कट कर लेना है। यहाँ पे मैं इसे बॉईल नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे ना masala soya chaap बनानी है तो मुझे डायरेक्ट इसे फ्राई करना है। तो यहाँ पे आ, मैंने तेल को रख दिया था प्री हीट करने के लिए तो थोड़ा सा तेल मैंने ऐड करा है। तो इसे हम ना बहुत अच्छा कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें फ्राई करना है ताकि ये अंदर तक फ्राई हो सके। डीप फ्राई हमें इसे करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी चाप का कलर जो है ना वो हल्का हल्का सुनहरा लग पड़ा है होने। तो बस हमें इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है ताकि ये अंदर तक पक सके अच्छी तरह से। कच्चापन ना इसमें नहीं रहना चाहिए। तो जब तक हमारी soya chaap फ्राई हो रही है थोड़े मसाले हम तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक प्याज मैंने लिया है और इसे मैं स्लाइसिस में कट कर रही हूँ। एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल के हमें प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज जो है ना वो हल्का सुनहरा लग हो गया है। तो अभी प्याज को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करके इसे ठंडा कर लेंगे। Then इसे एक मिक्सी जार में डाल के थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे प्याज को मैंने ग्राइंड कर लिया है। तो यहाँ पे तीन टमाटर मैंने लिए हैं, आधा इंच मैंने लिया है अदरक का टुकड़ा, एक हरी मिर्ची ली है और 10 से 12 कलियाँ मैंने ली हैं लहसुन की। इनका भी हम एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी soya chaap जो है वो हो चुकी है। तो इसमें हम ऐड करेंगे बटर। बटर से ना इसमें मैग्नेट जब हम करते हैं तो बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आता है हमारी चाप का। दो टेबलस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ दही और इसमें मैं डाल रही हूँ एक टेबलस्पून चाट masala. चाट masala बहुत अच्छा कम्बिनेशन देता है दही और बटर के साथ और इसे हम मिक्स कर लेंगे बहुत अच्छे तरीके से और कम से कम 10 से 15 मिनट तक हम इसे मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। तो जब तक हमारी चाप मैरिनेट हो रही है हम बना लेते हैं इसके लिए एक मसाला। तो एक चम्मच तेल में मैंने डाल दिए हैं चार काली मिर्च, दो लौंग, एक छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, आधा छोटा टुकड़ा मैंने डाला है दालचीनी का। इसे रोस्ट करने के बाद हम ऐड कर देंगे इसमें अपनी टमाटर की प्यूरी।
और टमाटर को ना हमें बहुत अच्छे तरीके से इसे, इसमें भून लेना है। और इसमें ऐड करेंगे हम अपने थोड़े से बेसिक मसाले। तो इसमें सबसे पहले जाएगा एक छोटा चम्मच पिसा हुआ धनिया, आधा छोटा चम्मच पिसा हुआ जीरा, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच जाएगा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे जाएगा नमक। और इन मसालों को इन टमाटर में बहुत अच्छी तरह से हमें भून लेना है। और हम इसमें ऐड कर देंगे अपना बनाया हुआ प्याज का पेस्ट और इसे भी बहुत अच्छी तरीके से हमें भून लेना है। हमें इस मसाले को तब तक भूनना है जब तक कि इसमें तेल रिलीज़ ना हो सके। तो आप देख सकते हैं तेल रिलीज़ हो चुका है हमारे टमाटर में से। इसका मतलब हमारा मसाला जो है ना बहुत अच्छे तरीके से भून चुका है। तो अभी हम ऐड कर देंगे इसमें अपनी मैग्नेट करी हुई soya chaap और थोड़ा सा इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो मैंने दही वाले बोल में ही पानी घुमा के थोड़ा सा इसमें ऐड कर दिया है। और इसे ढक्कन लगा के हमें पका लेना है लगभग 10 से 15 मिनट तक लो टू मीडियम आंच पे। तो जैसे ही ढक्कन खोला मैंने, बहुत अच्छी खुशबू आई। तो हमारी जो masala soya chaap जो है ना, वो बहुत ही अच्छे तरीके से बनके तैयार हो चुकी है। ग्रेवी बहुत अच्छी बनी है इसकी। तो इसे हम सर्व करेंगे एक सर्विंग ट्रे में। ऊपर से हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा हरा धनिया, जिससे ये खाने और देखने दोनों में बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो गाइस, आज की masala soya chaap recipe आपको कैसी लगी मुझे बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। और अगर मेरी वीडियो को आप फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो लाइक ज़रूर करिए। तो गाइस, इसी के साथ आज की वीडियो करते हैं यहीं पे ख़त्म। मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.